सुप्रभात बच्चों, इससे पहले हमने दो, तीन, चार अक्षर वाले शब्द पढ़े थे, ठीक है? आज हम चित्रों को देखकर दो, तीन, चार अक्षर वाले शब्दों को पढ़ेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। देखो बच्चों, ये आपके सामने बहुत सारे चित्र बने हुए हैं, ठीक है? Number one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. ठीक है बच्चों, आप चित्र तो पहचान रहे होंगे। ठीक है बच्चों, आपको अगर लिखना नहीं आता है पर आप इस चित्र को देख करके पहचान सकते हो कि ये क्या है। ये देखो बच्चों, ये नल है, ठीक है, ये नल है, नीचे में बाल्टी रखी हुई है और बाल्टी में पानी भर रहा है, ठीक है। तो हमें बच्चों नल लिखना है, तो नल कैसे लिखेंगे? ये दो अक्षर वाले शब्द है, बिना मात्रा वाले। ये सभी बिना मात्रा वाले दो, तीन, चार अक्षर वाले शब्द हैं, ठीक है। नंबर वन, नल हम कैसे लिखेंगे? न ल नल, न ल नल। नंबर टू, ये क्या है बच्चों? ये टब है, ये टब है और टब में पानी भरा हुआ है, ठीक है। अब हम टब कैसे लिखेंगे? तो क्या लिखेंगे? ट ब टब। नंबर थ्री में देखो बच्चों, ये फल की टोकरी है, इसमें आम भी है, सेब भी है, अनार भी है, बहुत सारे फल हैं। ये देखो अंगूर भी है, ठीक है। तो इसको हम क्या लिखेंगे? ये किसकी टोकरी है? फल की। तो फल कैसे लिखेंगे? फ ल फल, ठीक है बच्चों। नंबर फोर, अब हमने दो अक्षर वाले शब्दों को पढ़ा, नल, टब, फल। अब हम तीन अक्षर वाले शब्द पढ़ेंगे। तीन अक्षर वाले शब्द में ये क्या है बच्चों? कमल। तो कमल को हम कैसे लिखेंगे?
क, म, ल, कमल। कमल बच्चों आप कहाँ देखते हो? तालाब में, ठीक है? नंबर फाइव, ये क्या है बच्चों? ये है, ये किसका चित्र है? ये मटर है। ये भी तीन अक्षर का है, मटर। अब यहाँ पर मटर कैसे लिखेंगे? म, ट, र, मटर। आप भी मेरे साथ साथ लिखोगे, ठीक है? नंबर सिक्स, ये बच्चों क्या है? ये बहुत बड़ा महल है, बहुत बड़ा महल, ठीक है? जैसे ताज महल, हवा महल, उसी प्रकार ये एक महल है, ठीक है? तो महल हम कैसे लिखेंगे? म, ह, ल, महल। आप भी इसी तरह सुंदर हैंडराइटिंग में या सुंदर अक्षरों में अपनी हिंदी की कॉपी में लिखोगे। नंबर सेवन, ये क्या है बच्चों? बटन। बटन कहाँ लगाते हैं? अपनी कमीज में, ठीक है? तो बटन को कैसे लिखेंगे? ब, ट, न, बटन। अब नंबर एट में ये सभी चीजों को आप पहचान ही रहे होंगे, ये क्या है? ये देखो, ये कढ़ाई है, ये ग्लास है, ये तुम्हारा कुकर है, ठीक है? इस तरह से बहुत सारे बर्तन पड़े हुए हैं, ठीक है? तो हम इसको लिखेंगे, बर्तन को कैसे लिखेंगे? ब, र, त, न, बर्तन। अब ये क्या है? नंबर नाइन। नंबर नाइन में हम क्या करेंगे बच्चों? ये है अजगर। अजगर का नाम सुनकर डर लगता है बच्चों? मुझे तो बहुत डर लगता है, आपको भी लगता होगा, ठीक है? चलो अजगर कैसे लिखेंगे? अ, ज, ग, र, अजगर। अब बच्चों ये क्या है नंबर टेन में? कटहल। ये क्या है बच्चों? कटहल। अब कटहल कैसे लिखेंगे? क, ट, ह, ल, कटहल। देखो बच्चों, हमने यहाँ पे दो अक्षर वाले भी शब्द पढ़े, तीन अक्षर वाले भी शब्द पढ़े और चार अक्षर वाले भी शब्द। ये जितने भी शब्द हैं ये बिना मात्रा वाले हैं, इनकी मात्राएं नहीं हैं। तो आप अपनी Hindi की कॉपी में चित्र देखकर इसी तरह पहले चित्र बनाओगे। आप तो नहीं बना पाओगे बच्चों, आप अपने घर में किसी भी बड़े सदस्य को कहना, वो आपकी कॉपी Hindi की कॉपी में बना देंगे और उसके बाद फिर आपको बैठ करके वो लिखवा भी देंगे। इसी तरह, ठीक है, चित्र देखकर नाम लिखो। ठीक है बच्चों, फिर फिर मिलेंगे अगली बार। Thank you.